नमस्कारम सद्कुरू जन्म के समय और जन्मस्थान के आधार पर बच्चों का नाम रखने का क्या महत्व है? संस्कृत वर्ण माला स्रिष्टी के गहरी समझ से आती है क्योंकि ये भाषा बोल चाल के लिए नहीं बनी थी ये केवल बोल चाल के लिए हमारे द्वारा बनाई गई भाषा नहीं है इस भाषा को लोगों ने अस्तित्तु से ही निकाला है इस भाषा का विकास स्रिष्टी को देख कर हुआ न कि कलपना करके कई मायनों में जिन ध्वनियों का आप उचारण करते हैं और जिन आकारों का जिक्र करने के लिए आप इन ध्वनियों का उपयोग करते हैं ये जुड़े हुए हैं मंतर का यही अर्थ है मंतर का अर्थ है एक ध्वनी, एक शुद्ध ध्वनी यंत्र यानी उससे जुड़ा हुआ आकार इसे समझने के लिए अगर आप physics के बारे में कुछ जानते हैं कम से कम अगर आपने high school में physics पढ़ी है तो आपने ध्वनी के बारे में कम से कम एक chapter तो पढ़ाई होगा अगर आप किसी oscilloscope में ध्वनी डालते हैं जो ध्वनी को मापने का यंत्र है तो उस आवास की frequency, उसके amplitude और बाकी पैमानों के हिजाब से ये हर बार आपको एक खास आकार दिखाएगा तो एक ध्वनी के साथ एक रूप जुड़ा होता है इसी तरह से एक रूप के साथ एक ध्वनी जुड़ी होती है जब एक बच्चा जन लेता है, तब सौर मंडल की जामती स्थिती के आधार पर ब्रह्मान पर गौर करने का भी एक तरीका है, पर वो काफी जटिल है कम से कम सौर मंडल की जामती स्थिती पर गौर करके लोग ये तै करते हैं कि ये ध्वनी सबसे अच्छी होगी उस बच्चे के लिए जिसने इस दिन इस समय पर जन लिया है इसका एक वैज्ञानिक आधार है लेकिन इसमें कुछ गुणजाईश भी है क्योंकि संस्कृत वर्ण माला में चववन अक्षर है इन अक्षरों को सैक्डो छोटी ध्वनियों में तोड़ा जा सकता है उन छोटी ध्वनियों के आधार पर लोगों का नाम रखना बहुत जटिल है जब उनको नया नाम देने की बात आती है अगर वो ब्रह्मचार्य या सन्यास लेते हैं उन्हें नया नाम देते समय हम थोड़ा ज्यादा ध्यान देते हैं जन्म के आधार पर नहीं बलकि उनके कुछ पहलूँ को देखते हुए और वो दीक्षा को कैसे ग्रहन करते हैं इसके आधार पर हम नाम को व्यवस्थित करेंगे ताकि उस नाम या ध्वनी का उससे मेल हो अर्थ नहीं अर्थ कोई माइने नहीं रखता क्योंकि आप जो चाहें वो अर्थ बना सकते हैं अब हमें आपके बच्चे को इस तरह का नाम देना होगा कि जब भी आप उस नाम को पोकारते हैं उसके अंदर कुछ ना कुछ ढीला हो जाए लेकिन अगर आप उसका नाम अनिरुद रखते हैं वो देश के बाहर जाएगा या भारत में भी अगर आप बैंगलोरू जाते हैं तो लोग आपको एंडी कहेंगी ठीक है अगर आप उसका नाम जनक रखेंगे तो वो उसे जैक कहेंगे हमें नहीं पता कि वो उसका कैसा नाया नाम रखेंगे ऐसा होगा कुछ हद्था के महत्वपून है अगर आप मोक्ष की खोज में है तो जो नाम आप बोलते हैं जिस ध्वणी का आप उचारण करते हैं वो महत्वपून हो जाती है भारती समाज में लड़कों के नाम रखने पर ज्यादा ध्याम दिया जाता है बजाए लड़कियों के क्योंकि किसी लिंग भेद की वज़े से नहीं क्योंकि आपको उसी पठे के साथ रहना है लड़की तो किसी और की परिशानी है क्योंकि बेटा आसपासी रहेगा आपके आखरी सांस तक जब आप मर रहे हैं अगर आप अपने बेटे को बुलाना चाहें तो आप कहेंगे शिवा वाह अगर वो सैम है तो क्या करें इसलिए माता पिता भी ध्यान देते हैं कि हम तो लगातार क्योंकि हो सकता है कि वो खुद अपने नाम का अक्सर इस्तिमाल न करें लेकिन हमें ये नाम बार बार पुकारना पड़ेगा इसलिए ये परिवार की जामिति के अनुसार होना चाहिए मगर वो ये नहीं जानते कि लड़की को क्या नाम दें क्योंकि वो अभी तक ये नहीं जानते कि वो किस से शादी करेगी तो आम तोर पर शादी के समय लड़की का नाम बदल दिया जाता था आप जानते हैं करीब 25 साल पहले तक अधिकतर मैलाओं का शादी के समय नाम बदल दिया जाता था पती का नाम देखकर उसके गुणों के आधार पर या ग्रहों की जामिती के आधार पर नाम बदला जाता था ताकि वो मेल खाए आजकल ये अपमान जनक माना जाता है मैं अपना नाम क्यों बदलूँ? ये जरूरी नहीं है क्योंकि ये चूंकि हर चीज का शोशन करने के लिए प्रयोग किया जाने लगा है उसकी वज़े से हर चीज के लिए प्रतिरोध आ जाता है अगर इसे सही तरीके से किया जाता तो सभी से स्वीकार करते जब इसे सही और उचित तरीके से नहीं किया जाता तो ये परिशानी बन जाता है तो हमेशा से बेटे का नाम करन एक महतुपूर्ण प्रक्रिया रही है क्योंकि आपको उसी के साथ रहना है आजकल वो दूर चले जाते हैं तो चले का लेकिन उन दिनों वो मरते दम तक आपके साथ रहते थे इसी लिए ये जरूरी था कि जो नाम आप पुकारें वो परिवार के जोमेट्रिक एक्वेशन में फिट हो ली कि अजक है धए रह κthिता क्वेशन में वो परिवार